जय हिंद साथियों, मैं प्रबल आप सभी का आपके अपने परिवार examपुर में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का दिन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट आपकी इवेंट आज का है, तो आप सभी लोग इस सेशन को बहुत प्यार से देखना, एक एक चीजों को नोट करना और कमेंट करके बताना कि आज का सेशन कैसा लगा। सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि 11वीं East India summit foreign ministers meeting जो हुआ उसमें भारत के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। लेकिन इस मीटिंग की जो सबसे खासियत की बात करें, सबसे महत्वपूर्ण बात करें, उन्होंने सीधे तौर पे इस मीटिंग में साउथ चाइना सी को लेकर, दक्षिण चीन सागर को लेकर भारत के रुख को इन्होंने स्पष्ट कर दिया। और कहां पे उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि वहां पे संयुक्त राष्ट्र का जो यूनाइटेड नेशन का आपका जो समझौता है और जो नियम है उसको पालन होना चाहिए। अब देखो आपके अंदर क्वेश्चन होगा कि साउथ चाइना सी को लेकर इन्होंने क्यों बयान दिया, क्योंकि साउथ चाइना सी में समय समय पे जो चाइना है वो घुसपैठ की कोशिश करता है। तो यहां पे इस मंच के माध्यम से सीधे तौर पे इन्होंने बोला कि ऐसा नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने हिंद महा, हिंद प्रशांत महा जो आपका महासागर क्षेत्र है उसमें हिंद महासागर मतलब भारत का यहां पे मजबूत स्थिति, प्रशांत महासागर एंड पैसिफिक यानी अमेरिका की मजबूत स्थिति, उसमें संपर्क के मार्ग को बनाए रखने पर इन्होंने जोर दिया। तो ग्यारहवां जो ईस्ट इंडिया समिट था उसकी महत्वपूर्ण बात थी। आप लोगों को पता है कि आज के दिन ही यानी 5 अगस्त को ही, 5 अगस्त को बेटा 2019 में अनुच्छेद 370 को जम्मू कश्मीर में से हटा लिया गया था। जब हम अनुच्छेद 370 की बात करते हैं तो आपको पता है कि ऐसा माना जाता था कि अनुच्छेद 370 और 35 ए जम्मू कश्मीर को एक विशेष राज्य का दर्जा देता है, जिसके चलते भारत के अन्य राज्यों की तरह यहां पे सारी की सारी चीजों को हम इंप्लीमेंट नहीं कर सकते हैं। इस अनुच्छेद को हटाने के बाद, और मैंने एक आपको बताया था, क्लॉज भी बताया था जिसको ऐड करने के बाद कि अगर आप जम्मू कश्मीर में बसना चाहते हैं, निवास करना चाहते हैं, वहां पे व्यापार करना चाहते हैं, वहां पे जाना चाहते हैं, रहना चाहते हैं, तो कोई रोक टोक नहीं करेगा। तो इस प्रकार की पहल 5 अगस्त दो हजार उन्नीस, उन्नीस को की गई थी। अब उसके 2 साल हो गए हैं, तो ऐसा बताया जाता है कि इसके बहुत ही पॉजिटिव सकारात्मक रुख आपके जम्मू कश्मीर में देखे जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखिए आप लोग, पद्मश्री पद्मा सचदेव। आप लोग जानते होंगे पद्मा सचदेव का आपने नाम भी सुना होगा। जब हम पद्मा सचदेव की बात करें तो जम्मू कश्मीर की डोगरी की बहुत ही विख्यात आपकी साहित्यकार थी। इनका निधन 4 अगस्त 2021 को हुआ है। जन्म 1940 में हुआ था। 2001 में इनको पद्मश्री पुरस्कार मिला और जम्मू कश्मीर में डोगरी क्षेत्र में इनको बोबो के नाम से, बड़ी दीदी के नाम से जाना जाता है। उन्नीस में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था मेरी कविता मेरे गीत के लिए। इनके बहुत सारे लिखे गए आपके गाने को लता मंगेशकर ने गाया है, तो उनका निधन 4 अगस्त 2021 को हो गया है। अब भारत के लिए बहुत ही प्राउड की बात है, भारत के लिए बहुत ही प्राउड की बात है, और वो प्राउड किसने फील करा है? तो भारतीय मूल के कनाडा के सिटीजन, नाम क्या है? अजय दिलवारी। ये भारतीय मूल के प्रमुख कारोबारी हैं और इनको क्या मिला है? तो कनाडा के प्रतिष्ठित award Order of British Columbia, Order of British Columbia से बेटा इनको ऑनर किया गया है, इनको सम्मानित किया गया है और इनका नाम क्या है? अजय दिलवारी। ऑटोमोटिव समूह दिलवारी ग्रुप के ये मालिक है और इनको कनाडा की सरकार ने Order of British Columbia award से इनको सम्मानित किया गया है और ये बहुत ही प्राउड की बात है। अब यहां पे देखो एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका है, वो बात क्या है भाई? आगालेगा द्वीप पर, कौन से द्वीप पर बेटा? आगालेगा द्वीप पर, आगालेगा द्वीप पर भारत का नौसैनिक अड्डा। अब आपके अंदर क्वेश्चन होगा कि पता कैसे चला? तो भाई अरब का एक मीडिया संगठन है अल जजीरा, आप लोग जानते होंगे, उसके द्वारा यह दावा किया गया है कि Bharat south west Indian ocean में, भारत कहां पे बेटा? साउथ वेस्ट इंडियन ओशियन में, दक्षिण पश्चिम हिंद महासागर में सुदूर रिमोट मॉरिशस आइलैंड आगालेगा पर। तो ये आगालेगा कहां पे स्थित है? ये मॉरिशस में स्थित है। वहां पे नौसेना प्रतिष्ठान का निर्माण कर रहा है। आगालेगा की बात करें तो लगभग 12 किलोमीटर लंबा और 1.5 किलोमीटर चौड़ा आपका आइलैंड है और मॉरिशस के मेन आइलैंड से 1100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यहां पे केवल और केवल 300 लोग आपके रहते हैं। यहां पे टोटल कितने लोग रहते हैं? 300 लोग आपके रहते हैं। आपको आपने नाम सुना होगा लीला सेठ का। लीला सेठ की बात करें तो 5 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को आज के दिन ही उन्होंने हिमाचल प्रदेश की चीफ जस्टिस के पद की शपथ ली थी और जैसे ही उन्होंने इस पद की शपथ ली, इस पद की ले, शपथ लेने के साथ ही वो किसी भी हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस बनने वाली प्रथम भारतीय महिला बन गई। तो अगर आपसे कोई आज के बाद से सवाल पूछे कि हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन, तो आंसर क्या होगा? लीला सेठ। और उन्नीस सौ इक्यानवे को आज के दिन 5 अगस्त को उन्होंने मुख्य न्यायाधीश की शपथ ली थी। 1978 में दिल्ली हाई कोर्ट की पहली आपकी मुख्य न्यायाधीश बनने का रिकॉर्ड भी, महिला मुख्य न्यायाधीश बनने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के पास है। इस बात को भी आपको समझने की जरूरत है। अब लास्ट हम लोग देखते हैं शिवमंगल सिंह। लास्ट की बात करते हैं शिवमंगल सिंह को जब हम डिस्कस करते हैं तो शिवमंगल सिंह बहुत ही बड़े, बहुत ही फेमस लेखक, साहित्यकार आपके हैं। इनका जन्म आज के दिन ही 5 अगस्त 1915 को उन्नाव उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनकी बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है जिसको बराबर अटल बिहारी वाजपेयी आपकी गाया करते थे, गुनगुनाया करते थे, क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत मैं।
साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ था मिट्टी की बारात के लिए। 1974 में इनको पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त हुआ। 1999 में इनको पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त हुआ। 27 नवंबर 2002 को इनका निधन हो गया उज्जैन में। तो ये बहुत प्रसिद्ध आपके साहित्यकार, तो इनके बारे में भी सवाल आपके पूछे जा सकते हैं। आपको आज का ये सेशन कैसा लगा? हमें उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो सब लोग एक बार शानदार तरीके से सेशन को शेयर करना, ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताना कि ये सेशन आपको कैसा लगे। Exampur ऑफिशियल ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना मत भूलिएगा। Thank you so much. जय हिंद साथियों।